और चुनावी समर में अब सारे नेता जिनको टिकट मिलना है वो भी और जिनको टिकट नहीं मिलना है वो भी अब उस पल का इंतज़ार कर रहे हैं जब उन्हें प्रत्याशी बनाया जाएगा, जब उन्हें चुनावी मैदान में उतारा जाएगा। विधानसभा चुनाव नज़दीक हैं और अभी हम भागलपुर के नाथनगर विधानसभा में हैं और आज हम जिनसे बात करेंगे वो है जफ़र मुस्तफ़ा। जफ़र मुस्तफ़ा जन अधिकार पार्टी के अल्पसंख्यक मोर्चा के जिला अध्यक्ष हैं भागलपुर के और जो ये चुनावी मैदान में भी उतर रहे हैं। हम इनसे बात करेंगे कि देखिए, एक तरफ जहां जदयू की सरकार है, बीजेपी की सरकार है, आरजेडी भी जदयू बीजेपी पे तंज कस रही है, वहां आपने जनाधिकार पार्टी को क्यों चुना और जनाधिकार पार्टी से चुनाव लड़ने की क्यों ठानी?
आ, सबसे पहले तो आप लोगों का शुक्रिया कि आप लोग यहाँ पर आए, ठीक है। और जहाँ तक आरजेडी और जदयू की बात कर रहे हैं तो इसको मैं एक बहुत सादे से अल्फाज में ये कहूँगा कि चोर में चोर मौसेरा भाई, ठीक है ना। वो दोनों जो है एक ही चट्टे बट्टे के हैं, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, ठीक है। दोनों में कुछ फ़र्क नहीं है, एक सत्ता में एक सत्ता से बाहर है, ठीक है ना। तो उसके लिए अलग से उनके लिए जो कहना उनके लिए भी वही कह सकते हैं, दोनों के लिए कुछ अलग से कहने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और इस वक्त जो है बिहार की जो बदहाली जो है, इसके अगर वाकई में कोई असल ज़िम्मेदार है तो ये दोनों पार्टी है, क्योंकि बिहार की आवाम ने इन पर भरोसा करके पंद्रह साल इनके हवाले बिहार को किया, पंद्रह साल इनके हवाले किया, लेकिन दोनों ने सिर्फ बिहार को और बिहार वालों को बेवकूफ़ बनाया, बिहार को लूटा, इसके अलावा और कुछ नहीं किया। जो लोग आज से दस साल पहले बाहर जा कर के कमाते थे वो आज भी बाहर जा रहे हैं। <clears throat> जिनके बच्चों के पढ़ने के लिए यहाँ बीस साल पहले कोई व्यवस्था नहीं थी, आज उनकी दूसरी नस्ल तैयार है, उनके लिए आज भी कुछ नहीं, जैसा बीस साल पहले था आज भी वही है। जो लोग हॉस्पिटल में बीमार पड़ते थे, अगर उनको दवा इलाज की ज़रूरत है तो जो आज से बीस साल पहले जो मतलब सूरत हाल थी, आज भी कुछ ऐसे ही है। आप सरकारी हॉस्पिटल का अगर भागलपुर की हम बात करें, इतना बड़ा ज़िला है, उप राजधानी का इसको दर्जा मिला हुआ, आप जा कर के देखें तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्या सूरत हाल है। और अगर गांव देहात की तरफ, जैसे आप अभी इस वक्त नाथनगर विधानसभा में गांव देहात का अगर रुख करेंगे तो वहाँ पर आपको देख करके समझ में आएगा कि क्या हालत है। यहाँ तो फिर भी आपको थोड़ा बहुत रोड वोड ये वो दिस डेट दिख जाता है। आप अगर अभी सर्वे में निकलें, आप चलेंगे इधर तो आपको दिखेगा कि इतनी इतना कुछ होने के बाद, इतनी तरक्की, इतने सरकारी फंड और ये सब होने के बाद भी गांव में नाली नहीं है, सड़क नहीं है। अभी बारिश हुई है तो इतना कीचड़ है, चूँकि हम घूम रहे हैं, लोगों के बीच में जा रहे हैं, वो हम देख करके आ रहे हैं। बाज़ इलाके वो हैं जो खेती कर चुके, हमारा जो देश है ये कृषि प्रधान देश कहलाता है, तो यहाँ लोगों की, मैक्सिमम लोगों की जो ज़िंदगी गुजारने के जो तरीके हैं वो खेती बाड़ी है, इसी से होता है।
तो अब आप ये देखेंगे जा कर के, अभी यहाँ पर इसी विधानसभा में, नाथनगर विधानसभा में वो एरिया आता है, आ, ये सैनो पंचायत में बदलूचक का एक गांव है, तो उन लोगों की जो खेती है जहाँ से पानी आना चाहिए था वो बांध आज से 30 साल पहले टूटा। कल हम वहाँ थे, वो लोग हमसे बात कर रहे थे कि 30 साल हो गया, 30 साल से वो बांध टूटा हुआ है, लेकिन आज तक किसी ने उस पर ध्यान नहीं दिया। नेता आते हैं, नेता बन कर के चले जाते हैं, बात ख़त्म, रात गई बात गई वाली बात हो जाती है। तो कल ये शाम में हमसे बात हो रही थी कि तीस इतने दिन हो गए और उसकी जो हालत है बहुत बुरी हालत है, और उस बांध की वजह से तकरीबन सोलह सत्रह सौ बीघा ज़मीन जो है सिंचाई हो, होनी होनी थी, जो नहीं हो पा रहा, पानी बर्बाद हो रहा। तो ये सिर्फ ये तो एक जगह की कहानी है, एक जगह किस्सा है। ओवरऑल अगर आप पूरे बिहार में सर्वे कर रहे हैं तो आपको ये चीज़ दिखी होगी हर जगह की लगभग सूरत हाल यही है। तो इस वक्त जो है बिहार की जो आवाम है, यहाँ की जो जनता है, इनको चाहिए कि ये तब्दीली करें, यहाँ पर बदलाव लाएँ और ऐसे लोगों को लेकर के आएँ जो तब्दीली चाहते हैं, जो तब्दील करना चाहते हैं, जिसके अंदर वो हिम्मत हो, वो गट्स हो। और ये गट्स, ये हिम्मत ना आरजेडी में है ना जदयू में। ये दोनों ये आएंगे सत्ता में तो वो उनके मतलब सहयोग करेंगे, उनको बचाएंगे, वो आएंगे तो उनको बचाएंगे, क्योंकि दोनों की जो है हालत एक जैसी है। अगर यहाँ पर इस वक्त अगर पप्पू यादव को अगर बिहार की आवाम लेकर के आती है, बल्कि हम तो कहेंगे कि बिहार की आवाम को इस वक्त इसके अलावा कोई दूसरा फैसला नहीं लेना चाहिए। अगर वो आते हैं तो यहाँ का नक्शा बिल्कुल बदल जाएगा, जैसा कि उन्होंने अभी करके दिखाया, एक साल से जो वो करके दिखा रहे हैं, बाढ़ पटना में आया तो करके दिखाया, अभी लॉकडाउन हुआ तो जो लाखों की संख्या में जो प्रवासी मजदूर, जो सबसे ज़्यादा बिहार के लोग जो बाहर थे, तो उनकी जिस तरह से उन्होंने मदद की है, खुले दिल से की है, अगर वो सत्ता में आएंगे तो उनसे बिहार की आवाम जनता यही उम्मीद रखेगी कि फिर वो बढ़ करके करेंगे और बहुत बेटर करेंगे। और उन लोगों को जो जाने के, जो बिहार के लोगों को जो बाहर जाने के जो सिलसिला है ये रुकेगा भी और फिर बहुत जल्दी ये सिलसिला बंद हो जाएगा।
जफ़र मुस्तफ़ा प्रॉब्लम गिना रहे हैं नाथनगर का। अगर जफ़र मुस्तफ़ा विधायक बन जाते हैं तो सबसे पहला काम क्या रहेगा?
देखिए, हम यहाँ विधायक बनते हैं, अगर यहाँ की आवाम हमको अगर चुनती है तो मेरा सबसे पहला काम जो होगा वो होगा किसान। चूँकि हमारे नाथनगर विधानसभा में किसान की जो हालत है वो बद से बदतर हालत है। यहाँ खेती होती है वो भगवान भरोसे, अगर बारिश होगी तो खेती होगी। इस साल बारिश बहुत अच्छी हुई है तो हर जगह तक खेती हो गई है, लोगों ने खेती की है और लोग किसान खुश हैं। लेकिन अगर यही बारिश नहीं होती तो जैसे दस साल से रो रहे थे किसान, इस साल भी रोते रहते। तो हमारा सबसे पहला जो काम होगा वो होगा किसान। हम किसानों के मुद्दे पर और किसान पर, उनके खेतों पर कि उनकी खेती की सिंचाई कैसे हो, उनके उनकी खेती कैसे बेटर से बेटर हो और उनका जो अनाज, जो गल्ला, जो मेहनत करके खून पसीने से जो वो जो इकट्ठा करते हैं, उनको बेहतर से बेहतर उसका मुआवजा कैसे मिल सके। मेरी सबसे पहला जो काम होगा तो वो यही होगा, हम इसी पर ध्यान देंगे।
लेकिन विकास की बात तो हर कोई करते हैं, जो विधायक कैंडिडेट हैं, जो चुनाव लड़ रहे हैं, सारे वादे तो वही करते हैं।
जी। नहीं देखिए, वादे करते हैं तो आप देखें ना भाई, इससे पहले जो पार्टी है वही लो, उन्हीं लोगों ने कभी वो आई कभी वो आई, यही दोनों भाई। एमपी का भी एक बार शाहनवाज साहब थे, बीजेपी से आ गए, एनडीए से आ गए, उसके बाद जो है अभी उसके बाद जदयू से आ गए, फिर से जो है वो क्या बोलते हैं बोलो मंडल आया, आरजेडी से आ गया, फिर अब जदयू से हैं। तो आप देख लेना काम कहाँ पर हुआ, क्या हुआ, जो हालत जहाँ पर की जैसी थी वैसी है। हम तो चूँकि हम नाथनगर से, तो हमने आपको सिर्फ नाथनगर विधानसभा की आपको परेशानी हमने गिनाई। अगर लोकसभा की, भागलपुर लोकसभा की बात करें तो यही हाल आप कहलगांव में भी जाएंगे, कहलगांव की भी यही सूरत हाल है कि बांध टूटा हुआ, बंद टूटा हुआ है, कोई कोई इस पर ध्यान देने वाले नहीं। लोग आए, चुनाव का मौसम आता है, बरसाती मेंढक की तरह बाहर निकले, वादे किए, बड़े बड़े वादे किए, चले गए, बात ख़त्म हो गई। तो ये हालत है। और आप अगर दूसरों की बात करें और मेरी बात करें तो हम उन पार्टियों से नहीं आ रहे हैं, हम उन लोगों को हमने जो है अपना लीडर नहीं बनाया। हमने जो लीडर बनाया, ऐसे आदमी को लीडर बनाया है जो वाकई लीडर बनने का गट्स रखता है, उसके अंदर वो हौसला है और वो लीडरी कर सकता है सही माने में, और बग़ैर पावर के, बग़ैर पोजीशन के उन्होंने करके दिखाया है इस वक्त यहाँ की जनता को, यहाँ की आवाम को, कि अपने जेब से अपने अपनी ज़मीन जगह बेच करके उन्होंने लोगों की मदद की है, करोड़ों रुपए लोगों के अकाउंट में ट्रांसफ़र किया है, उनके लिए खाने का पीने का बंदोबस्त किया उन्होंने। तो ये चीज़ तो दिख रही है यहाँ के बिल्कुल ज़मीन पर है।
एक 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 और चीज़ है कि बिहार के चुनाव में जात पात मायने रखता है, बहुत बड़ा हाथ होता है जात पात का, उसमें आप कैसे टकराइएगा, कैसे चुनाव लड़िएगा?
जी जी जी। नहीं देखिए, नहीं देखिए, ये कि पप्पू यादव की इस ताल्लुक से जो सोच है वही सोच हम भी रखते हैं कि ये जात पात का जब तक मसला रहेगा, हम अपने जात वाले को वोट देंगे, दूसरों को नहीं देंगे, तब तक शायद हमारा बेड़ा पार नहीं हो सकता, हम कल्याण नहीं हो सकता। क्योंकि जात पात के मसले में जो जात पात से वो वोट ले लेते हैं उसको पता है कि हम कुछ करें या ना करें, मेरा जात वाला हमको वोट देगा। जब तक अवाम ये नहीं सोचेगी, ये फैसला नहीं ले कि हमको सबक सिखाना है, तब तक मसला नहीं हल होगा। क्योंकि जब उनको यकीन और माइंड सेट है कि हमको वोट तो मिलवे करें, हम क्या के लिए काम करेंगे, आराम करें, तो ये जब तक इससे निकलेंगे नहीं, जात पात से हमें ऊपर उठ करके काम करने की ज़रूरत है। अगर हम इससे ऊपर उठ करके काम करेंगे तो फिर जो है विकास होगा, कल्याण होगा, लोगों की जो परेशानियां हैं, जो समस्याएं हैं, ये दूर होंगी।
अब चुनाव प्रचार डिजिटल माध्यम से हो गया, वर्चुअल होना है सारा चीज़, तो कैसे कैसे तैयारी कर रहे हैं आप, कैसी तैयारी चल रही है आपकी?
जी जी। देखिए, हम तो दोनों कर रहे हैं, ठीक है ना। जो डिजिटल तरीके हैं हम हैं इस वक्त जिसको अपनाया जा रहा है, हम उसको भी अपना रहे हैं, हम उनके ज़रिए से भी अपनी बात लोगों तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। और फिर जो है इंडिविजुअल जो व्यक्तिगत संबंध के जो हम मिल सकते हैं, लोगों तक जा सकते हैं, हम वो भी हमारी कोशिश हो रही है कि हम लोगों तक अपनी बात पहुँचाएँ। क्योंकि हमारी जो पार्टी है तो बहरहाल पार्टी तो सत्ताधारी पार्टी तो है नहीं, और हम जो है हम भी कोई ख़ानदानी नेता वेता नहीं है, ठीक है ना। हमने यहाँ की हालत को, यहाँ की समस्याओं को, लोगों को देख करके हमने ये फैसला किया कि कब तक ये जो है मतलब तुम कभी तुम कभी तुम तुम कब तक होगा? अच्छे लोगों को बीच में आना चाहिए और वो हिम्मत और वो हौसला दिखा करके इनके बीच में कूदना चाहिए। जब तक अच्छे लोग नहीं आएंगे तो मसले का हल नहीं होगा। जैसे वो कहते हैं ना कि कहीं पर गंदगी हो, हम जब इस मैदान में जब हमने फ़ैसला लिया तो हमसे बहुत लोगों ने कहा कि आप क्यों सियासत में जा रहे हैं, ये गंदगी का ढेर है। तो हमने उनसे कहा कि देखें, जब गंदगी हो तो उसमें गंदगी में जब तक उतरेंगे नहीं आप, तब तक वो गंदगी की सफाई नहीं हो सकती है। तो इसलिए हमने ये उतरने का फ़ैसला किया ताकि उस गंदगी का जो जो माहौल जो गंदा बना दिया गया है और सियासत का एक मीनिंग बिल्कुल ये भी बना दिया है कि सियासत का मतलब जो मतलब समाज में सबसे बकवास किस्म के लोग हैं वही इसमें आएंगे। तो हम ये चाहते हैं कि ये जो लोगों का जो नज़रिया बन गया है ये बदल जाए। फिर से नज़रिया हुआ है कि सियासत का मतलब अच्छे लोगों का आना, सियासत का मतलब जो आदमी सियासत में जो है वो अगर एक बात कुछ कह दे तो उसकी ज़बान का वज़न होना चाहिए, चाहे कुछ भी हो। तो हम ये चाहते हैं कि ये तब्दीली आए और ये गंदगी में जब तक उतरेंगे नहीं तो सफाई नहीं हो सकती है। तो हम चाहते हैं कि यहाँ सफाई हो और अच्छे लोग आएँ, और फिर जब अच्छे लोग आएंगे तो फिर विकास भी होगा। लोगों की जो समस्याएँ हैं, जो परेशानी है, वो उनको अपनी परेशानी जब समझेंगे तो इंशाअल्लाह वो मसला हल होगा उनका।
हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया।